Balcony garden का ओवरव्यू ले आई हूँ फ्रेंड्स, तो आप लोग वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। और मेरे चैनल में नई है, पहली बार मेरा वीडियो देख रही हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन में भी प्रेस कर ले ताकि हर आने वाले नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल जाए। और वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो अभी कौन कौन से प्लांट्स का कटिंग्स और रिपोर्टिंग करना है तो यही मैं वीडियो ले आऊँगी बहुत जल्दी। तो सोचा ये सब काम करने से पहले एक ओवरव्यू दिखा दूँ आप लोगों को, तो यही। तो आप लोग ज़रूर वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, बहुत मेहनत से वीडियो बनते हैं फ्रेंड्स। तो ये स्नेक प्लांट आप लोग पहले दिखा देख चुके हो, मेरे चैनल में अपलोडेड है, अगर नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिएगा। और ये कैलारियम भी अच्छी ग्रो हो रही है। और यहाँ पे ये सब प्लांट्स है, पिटूनिया मैंने टेरेस से लाया, लाके यहाँ पे रख दिया था। और यहाँ पे केलांचू भी अच्छी ब्लूम हुआ है। तो चलिए अभी एक एक करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं एग्लोनिमा प्लांट से। तो ये मैंने कुछ मंथ पहले एक ही प्लांट से मैंने लगाया, तो अभी तीन प्लांट हो गई है। और जो मदर प्लांट है इसका कटिंग्स मैंने अलग करके लगा दिया। कितनी अच्छी इसमें ग्रोथ हुआ है। तो अभी टाइम है इसका ग्रोथ होने का। एग्लोनिमा प्लांट के हर इंडोर प्लांट्स अभी अच्छी ही ग्रोथ होंगे। और ये भी मैंने एक से अभी देखिए चार पांच इसमें प्लांट्स बन के बिल्कुल तैयार है। और भी नीचे से बेबी प्लांट्स अभी भी निकल रही है, तो और भी ये बुशी होगा। और इसको भी मैंने अप्रैल मंथ में ही रिपोर्टिंग करूँगी इसका अलग अलग करके, तो और कुछ दिन इंतज़ार कर रही हूँ। और ये रेड वैलेंटाइन एग्लोनिमा, तो ये भी अभी इतना ग्रोथ हुआ है। और इसका बीच में फूल आ गया था, मैंने तोड़ दिया, बिल्कुल कलिया था। तो ये मैंने मदर प्लांट से ही तैयार किया है, इसका कटिंग्स लगाकर ये चल गया दो प्लांट्स। और इससे भी बड़ा एकदम हेल्दी हो गया था, तो इसको मैंने न्यू ईयर पे किसी को मैंने गिफ्ट कर दिया है नया साल बोल के। तो ये सेम वैरायटी। और ये है, ये अलग से वैरायटी है, तो पता नहीं ये भी स्लो ग्रो हो रही है क्योंकि इसका जो ग्रोथिंग का टाइम है तो इसी टाइम पॉट को मेरा बाबू ने गिराया है। गमला और प्लांट्स का रूट्स बिल्कुल अलग हो गया था, तो ऐसे तीन बार हुआ, इस वजह से इसका जो ग्रोथ है ये बिल्कुल रुक गया, क्योंकि डिस्टर्ब हो जाती है ना प्लांट्स को ग्रोथ होने में।
तो इसलिए थोड़ा सा स्लो ग्रो हो रही है। और ये भी देखने में तो काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं प्लांट, तो इतना बड़ा भी नहीं होते हैं, बिल्कुल छोटे से पॉट में मैंने लगा कर रखा है। देखिए मैंने कटिंग्स लगाया, इसका काट करके मैंने लगाया और यहाँ से ही तीन प्लांट्स और बीच में एक चार प्लांट्स तैयार हुआ है। और उसके बाद देखने में ये काफ़ी बुशी भी दिख रही है और खूबसूरत भी लग रही है। और मैंने ये दीवार पे भी हैंग करके रखा है, ये बोतल रूम में लगा कर रखा मैंने। और इस तरह बोतल में भी देखिए चार चार कटिंग्स मैंने लगाया, ये भी अच्छे से चल गया, कितने अच्छे लग रही है, देख सकते हो। और ये है दैफिन बकिया, और ये कितना ज़्यादा अभी ये हेल्दी ग्रोथ हो रही है मेरे गार्डन में। इसको मैंने सड़क से उठा के लाया था, तो इसका कटिंग्स जब मैंने लगाया तो इसका वीडियो तो मेरे पास है, मगर अभी तक मैंने अपलोड नहीं किया हूँ। तो इसका भी वीडियो मैं शेयर करूँगी आप लोगों के साथ, कैसे मैंने तैयार किया था। और ये सब प्लांट्स तो मैं पहले ही शेयर कर चुकी हूँ। और ये मॉस रोज़ ये पहले बार मैंने ऐड किया है मेरे बालकनी गार्डन में, और इसका फ्लावर्स का साइज जो है काफ़ी बड़ी है, इसीलिए मैंने थोड़ा सा अलग लगा मुझे नर्सरी पे, तो इसीलिए ले आई हूँ। और ये फिलोडेंड्रन तो ये भी स्लो ग्रो हो रही है, तो इसका रीज़न भी है क्योंकि इसमें बहुत ही ज़्यादा ओवर वाटरिंग हो रही है। और ये कैलाथिया, इसका ग्रोथ भी थोड़ा सा स्लो है, मगर इसका लीफ इतना ज़्यादा अट्रैक्टिव है ना, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, मुझे बहुत पसंद है ये। और ये पीस लिली, ये छोटे वाले पीस लिली है, इसका लीफ छोटे छोटे होते हैं, दो टाइप का पीस लिली होते हैं, तो मेरे पास दोनों टाइप का ही पीस लिली है। तो ये इसका लीफ जो है ये बड़ी बड़ी होते हैं, मगर इसका बेबी प्लांट्स अभी तक नहीं बनी है। और जो छोटे वाले वैरायटी है पीस लिली, ये बहुत ही तेज़ी से बेबी प्लांट हो जाती है ऐसे ही। और इस तरफ मैंने ये अम्ब्रेला प्लांट भी बोला जाता है इसको, तो ये ठीक ठाक है, इसका ग्रोथ बिल्कुल ठीक है। और यहाँ पे मैंने सॉन्ग ऑफ इंडिया का कटिंग्स जो लगाया, तो अभी ये अच्छी ग्रोथ ले रही है, तो इस बार समर में ये और बड़ा हो जाएगा। और ये है जेट प्लांट, तो जेट प्लांट को आप जैसे भी करके कटिंग्स लगा दो, ये बहुत ही इजीली ग्रो हो जाती है। मगर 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 इसको चार पाँच घंटा धूप लग जाए ऐसा जगह पे आप लोगों को रखना पड़ेगा, बिल्कुल इंदौर नहीं चलेगा। और ये है कॉस्मोस, मैंने नीचे गार्डन से लेके आया था। और ये कोलियस, इसका कटिंग्स मैं अभी लगाऊंगी, तो इसका भी वीडियो ले आऊँगी फ्रेंड्स।
कुछ मैंने कटिंग्स भी कर दिया है यहाँ से। और ये है मदर प्लांट जो मैंने कटिंग्स लगाया था सॉन्ग ऑफ इंडिया का, तो अभी ये भी काफ़ी हेल्दी है और थोड़ा सा बुशी भी हुआ है प्लांट। बालकनी पे रखा है तो इसके लिए इतना पानी देने की ज़रूरी नहीं है। तो मिट्टी बिल्कुल सूखा पड़ा हुआ है, फिर भी प्लांट्स हेल्दी है तो इसमें मैं पानी डाल दूंगी तो ये हो जाएगा। तो कुछ प्लांट्स मेरे पास और भी प्लांट्स थे, बिल्कुल अभी नहीं है मेरे गार्डन पे। बहुत दुख लग, लगते हैं मुझे, क्योंकि कोई है जो छुप छुप के पानी डालते हैं, ओवर वाटरिंग करते हैं। सुबह उठते ही पानी डालेगा रूटीन करके, और सोने से पहले रात को भी पानी डाल के ही सोते हैं। तो ऐसा मैं कितना छुपा छुपा के रखूं, फिर भी छुप छुप के जाके पानी डाल देते हैं। और मेरा काफ़ी पसंद मन पसंद के प्लान है वो सब भी मर गया। मैं बहुत परेशान हूँ, क्या करूँ। और ये हाइड्रेंजिया, इसका लीफ बिल्कुल जल गया है, क्योंकि मैंने बालकनी पे ही रखा है मगर शेड पे रखा था और उसको मैंने अचानक, अभी तो इसमें फ्लावरिंग आने का टाइम है बोल के मैंने दीवार के ऊपर उठाया तो इतना ज़्यादा धूप लगा, इसका पत्ते ही जल गया। और ये गलती सिर्फ मेरी ही है, आप लोग ऐसा ना करें। अगर प्लांट शेड में आप रखा है तो अचानक से आप धूप में ना रखें, जैसे कि मैंने रखा, इसलिए मुझे अच्छा सबक भी मिल गई। और ये भी काफ़ी अच्छी अभी ग्रोथ हो रही है। ये तो बिल्कुल नीचे ही गिर गया था तो अभी मैंने दोबारा लगा दिया। और ये स्पाइडर प्लांट को पता नहीं कौन खा रही है, ऐसा हाल है। और ये फिलोडेंड्रॉन तो ये भी स्लो ग्रो हो रही है क्योंकि इसमें ओवर वाटरिंग हो रही है, क्योंकि ये सामने की तरफ है, अभी छोटे प्लांट है इसीलिए बहुत ज़्यादा पानी डालते हैं, क्योंकि छोटे प्लांट में पानी बहुत ज़्यादा चाहिए होते हैं, इसलिए छुप छुप के पानी डालते हैं, मैं रुक नहीं सकती। और ये भी कैलाथिया बहुत अच्छी ग्रो हो रही है, ये भी कैलाथिया है और ये भी कैलाथिया है, मगर ये है ना गर्मी में बिल्कुल सहन नहीं कर पाती है, नहीं चल पाती है। ये सिर्फ ठंडा जो ठंड है विंटर में थोड़ा बहुत ये चल जाती है। और यहाँ पे क्रिसमस कैक्टस मैंने कटिंग्स लगा कर रखा है और भी बहुत सारे मैंने लगा कर रखा है। ये स्पाइडर प्लांट तो बेबी प्लांट्स ऐसे ही निकलते ही रहते हैं, आप लोगों को मालूम ही है। एक प्लांट से लगाया मैंने, कितना अभी प्लांट्स मेरा हो गया है। और ये केलांचू तो यहाँ पे भी कटिंग्स लगा कर रखा है मैंने, तो ये बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी।
तो यहाँ पे मैंने ये येलो वाली तिकुमा है, मेरे छोटी बहन के घर से, ससुराल से मैं के लेके आया, मैंने कटिंग सभी चल गया है। और ये है केलांचो हाइब्रिड वाली जो है, तो मैं इतना खुश हूँ कि कितना मेहनत करके लगाया और प्लांट्स इतना अच्छी भी नहीं है, मगर इसमें भर के फूल आया और ये भी इतना खूबसूरत दिख रही है ना, मैं बहुत खुश हो गई हूँ क्योंकि इतना मेहनत किया तो इसका रिजल्ट मुझे मिला है, इसीलिए बहुत ज़्यादा खुश हो गई हूँ। और ये कैलारियम इसका मैं कटिंग्स कर दूँगी अभी, क्योंकि प्लांट्स थोड़ा सा ये धूप के चक्कर में थोड़ा सा प्लांट्स खूबसूरत नहीं हो पा रहे हैं, इधर उधर ऐसे ही ग्रो होते हैं, तो इस वजह से ये पर्पल हार्ट इसका भी मैं लगाने वाली हूँ। ऊपर मैंने मनी प्लांट रखा हुआ है और ये है नाइट क्वीन, यहाँ ही रहते हैं। और कुछ मैंने हैंगिंग पे लगा कर रखा है स्पाइडर प्लांट को, तो ये ऐसे ही ग्रोथ होते हैं, ग्रो होते ही रहते हैं। मनी प्लांट है और ये टर्टल वाइन है, तो ये भी अच्छे से अभी ग्रो हो रही है। मैंने दो पौध इसमें लगा कर रखा। और ये वंडरिंग ज्यू, इसका भी मैंने कटिंग लगा दिया हूँ। तो अभी फ़िलहाल के लिए इतना ही है मेरे गार्डन में। और भी अभी बहुत सारे प्लांट्स का कटिंग्स तैयार करना है और रिपोर्टिंग करना है, तो ये वीडियो मैं बहुत जल्दी ले आऊँगी। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट कर ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching and bye bye everyone.